हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल Technical Pravachan में। दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पे आईटीआई की ज़बरदस्त वैकेंसी यहाँ पे एक बार और देखने को मिल रही है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र सार श्रीहरिकोटा, जो कि इसरो की जो है कंपनी है। यहाँ पे फ्रेंड्स मैं बता दूँ कि इसरो जो कि हम लोग जानते हैं कि Indian space space research organisation जिसे हम बोलते हैं, और इसके थ्रू दोस्तों जो है कि कभी सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र सार से आता है, कभी अलग अलग ब्रांचेस से जो है कि वैकेंसीज आती रहती हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स मैं बता दूँ कि टेक्नीशियन बी और जो है इसके साथ साथ जो है कि Diploma और डिग्री वालों के लिए भी वैकेंसीज आई हैं। तो फ्रेंड्स हम लोग देखेंगे सारा कुछ डिटेल्स में, ठीक है। तो चलते हैं जल्दी, हम लोग समय नुकसान नहीं करेंगे, सीधे वैकेंसी पे चलते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे है, इस पे हम लोग जाते हुए देखेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं एक नोटिस दिया हुआ है यहाँ पे 26 अप्रैल 2023 का। इसमें दोस्तों जो है कि पोस्ट कोड संख्या 2 से 26 तक है और यहाँ पे देख सकते हैं technical assistant, scientific assistant and library assistant तथा टेक्नीशियन बी और ड्राफ्टमैन बी की पोस्टें आई हुई हैं। सतीश धवन जो है कि यहाँ पे देख सकते हैं स्पेस यहाँ से सार से, तो एस डी एस सी जिसे बोलते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग एडवर्टाइजमेंट को देखेंगे, ठीक है, और इसके अंदर क्या है सारा कुछ डिटेल्स में जानेंगे, कौन सी पोस्ट आईटीआई की आई है और सारा कुछ क्या है सब कुछ फटाफट जान लेते हैं। तो फ्रेंड्स प्लीज़ मेरा आप लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्त मित्रों को फॉरवर्ड करेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए हम लोग यहाँ पे डिटेल्स में देखते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के थ्रू है, होता है इसरो, सभी लोग जानते हैं, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। और ये फ्रेंड्स जो है कि एस डी एस सी के नाम से आया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सतीश धवन स्पेस सेंटर के नाम से आया है, ठीक है। श्रीहरिकोटा में ये तिरुपति जिला आंध्र प्रदेश में पड़ता है, ठीक है। इसकी पोस्टिंग दोस्तों उड़ीसा में होने वाली है, महाराष्ट्र में और आंध्र प्रदेश में तीन जगह पे होने वाली है, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग फटाफट देखेंगे। तो ये सिनेमेटोग्राफी फोटोग्राफी है और हम लोग जानते हैं कि ये चैनल स्पेशली आईटीआई के कैंडिडेट्स के लिए है। तो जो चीज़ें आईटीआई के लिए है वहाँ पे हम लोग सीधे चलेंगे। यहाँ पे दोस्तों ये Diploma वगैरह की पोस्टें हैं और हम लोग जो है दोस्तों अलग से चलेंगे, ठीक है। जल्दी से आ जाते हैं हम लोग। तो फ्रेंड्स जैसा कि हम लोग देखेंगे यहाँ पे बहुत सारी पोस्टें आई हैं, फिजिक्स की आई हैं और लाइब्रेरी असिस्टेंट की आई है जिसमें बीएससी वगैरह मांगा गया है, और भी बहुत सारी पोस्टें हैं। तो हम लोग फटाफट मेन हम लोगों का मोटो क्या है दोस्तों, आईटीआई के कैंडिडेट के लिए कितनी वैकेंसी है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, सबसे पहले देखिए दोस्तों इलेक्ट्रीशियन की पोस्ट है। कितनी पोस्ट हैं दोस्तों, छः पोस्टें हैं और यूआर के तीन हैं, पिछड़ा वर्ग के दो हैं और ईडब्ल्यूएस की एक सीटें हैं। क्या चाहिए दोस्तों, हाई स्कूल पास चाहिए और प्लस इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में एनटीसी या एनएसी होना चाहिए, ठीक है। बाकी दोस्तों यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन के और भी पोस्ट है, देख सकते हैं पीसीआर के नाम से है, तो इसमें भी दोस्तों वही हाल है, वही चाहिए। बाकी फ्रेंड्स हम लोग बढ़ेंगे, फीटर की पोस्टें कितनी है देखते हैं। तो फीटर की दोस्तों यहाँ पे जो है कि टोटल सत्रह पोस्टें आई हुई हैं और यूआर की आठ पोस्टें हैं रिजर्व की, ओबीसी की छः हैं और बैकलॉग जो है कि एक वैकेंसी रह गई थी, ईडब्ल्यूएस की तीन पोस्ट हैं। इसमें दोस्तों क्या चाहिए, तो दोस्तों हाई स्कूल पास चाहिए और प्लस एनसीवीटी से जो है दोस्तों एनटीसी या एनएससी चाहिए, नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट या नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट, ठीक है दोस्तों। और यहाँ पे देख सकते हैं फीटर पीसीआर इकाई की रसायन के लिए जो है कि चिन्हित की गई है, यूआर की एक पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस की एक पोस्ट है, ठीक है। बाकी हम लोग आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पे देखेंगे अगला पोस्ट है दोस्तों, यहाँ पे हम लोग देखेंगे मशीनिस्ट का है, तीन पोस्ट हैं, यूआर की दो हैं और ईडब्ल्यूएस की एक पोस्ट है। इसमें दोस्तों मशीनिस्ट ट्रेड से एनसीवीटी मशीनिस्ट ट्रेड से हमारी एनटीसी या एनएससी होनी चाहिए। बाकी फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग देखेंगे इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की जो है तेरह पोस्टें हैं, ठीक है, यूआर की छः पोस्ट आई हैं और ओबीसी की जो है कि दोस्तों पाँच पोस्टें आई हैं, बैकलॉग एक पोस्ट हो गई थी, ठीक है। तो इसमें भी सेम वही है, आईटीआई चाहिए दोस्तों। बाकी यहाँ पे हम लोग देखेंगे दोस्तों मैकेनिक डीजल की तीन पोस्टें आ चुकी हैं दोस्तों, यूआर की दो हैं और ओबीसी की एक पोस्ट हैं। तो और यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक के हम लोग देखेंगे एक पोस्ट है, प्लम्बर की दो पोस्टें हैं। बाकी फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग देखेंगे पंप ऑपरेटर कम मैकेनिक की जो है दोस्तों यहाँ पे तीन टोटल सात पोस्टें हैं और हैवी जिसके पास जो है दोस्तों हैवी लाइसेंस है और वो मैकेनिक डीजल के कैंडिडेट्स हैं तो उनके लिए भी यहाँ पे तीन पोस्टें हैं अलग से, ठीक है दोस्तों। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, मैकेनिक डीजल वालों की यहाँ पे टोटल तीन और तीन छः पोस्टें आ गई हैं। तो आरएसी की यहाँ पे दोस्तों एक पोस्ट है। बाकी हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे फ्रेंड्स सिविल मांगा गया है, तो ड्राफ्टमैन सिविल की दो पोस्ट हैं और ड्राफ्टमैन मैकेनिकल की एक पोस्ट है, ठीक है। बाकी हम लोग आगे बढ़ते हैं तो ये सारी चीज़ें हैं। तो यहाँ पे फ्रेंड्स हम लोग फटाफट बात कर लेते हैं क्या है क्या नहीं है एज के बारे में। तो एज वगैरह आप लोग जो है देख सकते हैं दोस्तों, 18 से 35 वर्ष है यहाँ पे दिखा रहा है। दोनों के पोस्ट कोड संख्या जो है कि 11 से 26 जो टेक्नीशियन बी और ड्राफ्टमैन बी का है उसमें एज बाउंडेशन कितना है, 18 से 35 वर्ष है। और ये दोस्तों जो हमारा प्रति माह मिलेगा जो बेसिक और प्लस डीए मिल करके वो तीस हज़ार आठ सौ चौदह रुपये टेक्नीशियन पर को मिलेगा। बाकी दोस्तों जो तकनीकी सहायक, वैज्ञानिक सहायक और पुस्तकालय सहायक ये हैं उनको जो है कि दोस्तों मूल वेतन और प्लस महंगाई भत्ता मिला करके यहाँ पे देख सकते हैं तिरसठ हज़ार सात सौ अंठावन रुपये मिलेंगे, ठीक है। तो वो पोस्टें आईटीआई के लिए नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हम लोग देखेंगे तो बता दें आपको दोस्तों कि फॉर्म भरते समय जो पोस्ट संख्या दो से दस तक है वो सात सौ पचास रुपये उनसे स्टार्टिंग में लिए जाएंगे दोस्तों। और ये नॉन रिफंडेबल जो है दोस्तों दो सौ पचास रुपये का रहेगा। और जैसा कि जानते हैं आप लोग जो दोस्तों, जैसे रेलवे एग्ज़ाम कराने के बाद फीस बाद में रिफ़ंड करती है, वैसे ही इसरो भी करने वाला है। दो सौ पचास पहले सात सौ पचास सबसे लेगा, दो सौ पचास नॉन रिफंडेबल रहेगा दोस्तों। बाकी पाँच सौ रुपये जो है दोस्तों एग्ज़ाम के बाद ये लौटा देगा। बाकी फ्रेंड्स पोस्ट कोड संख्या जो हमारा ग्यारह से लेकर के छब्बीस तक है, यानी आईटीआई ग्रुप के लिए है, उनसे दोस्तों पाँच सौ रुपये सभी से लिए जाएंगे, सौ रुपये नॉन रिफंडेबल रहेंगे, चार सौ रुपये लौटा दिए जाएंगे दोस्त, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स यहाँ पे मैं बता दूं कि जो भी महिला कैंडिडेट हैं उनसे दोस्तों सभी से साढ़े सात सौ, पाँच सौ पोस्ट के वाइज लिया जाएगा और बाद में सभी पैसे जो है कि उनको रिफंड कर दिए जाएंगे, ठीक है। तो ये रहा सब जो है कि फ़ीस से रिलेटेड। बाकी हम लोग आगे देखेंगे सिलेबस क्या है और जो है दोस्तों कि एग्ज़ाम पैटर्न क्या होगा। तो हम लोग चयन प्रक्रिया देखेंगे। तो चयन प्रक्रिया में दोस्तों हम लोग देखेंगे चयन की विधि जो है लिखित परीक्षा है और कौशल परीक्षा है। तो लिखित परीक्षा दोस्तों यहाँ पे सीबीटी टेस्ट होगा, ठीक है, और कौशल परीक्षा स्किल टेस्ट जो है क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा। बाकी फ्रेंड्स हम लोग देख लेंगे कि एग्ज़ाम कैसे होने वाला है। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे तकनीकी सहायक, वैज्ञानिक सहायक, पुस्तकालय सहायक, टेक्नीशियन बी, ड्राफ्टमैन बी, सभी के एग्ज़ाम जो है दोस्तों डेढ़ घंटे में जो है कि अस्सी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के, और उसमें दोस्तों जो है कि minus marking one by third रहने वाला है, ठीक है। और जो कौशल परीक्षा हमारा होने वाला है स्किल टेस्ट, वो क्वालिफाइंग नेचर करेगा, सौ नंबर का होगा, ठीक है। बाकी फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं जो भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे वो क्वेश्चंस दोस्तों जो है कि आप अपने जो है कि प्रैक्टिकल और रिटन के बेस पे जो होगा उसी के आधार पे यहाँ पे पूछा जाएगा। दिखा दूँ आपको, जैसे कि जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल नॉलेज जो होंगे वो काफ़ी जो है कि डेप्थ में पूछे जाएंगे, यानी कि बहुत ही डीप थ्योरी पूछी जाएगी। इसलिए बहुत अच्छे से तैयारी करके आप लोग एग्जाम में बैठिएगा और अच्छे मार्क्स ला के अपना सिलेक्शन पक्का कीजिएगा। बाकी दोस्तों देख सकते हैं एग्ज़ाम सेंटर जो है कि लगभग सभी राज्यों के बड़े-बड़े शहरों में इसका एग्ज़ाम सेंटर होगा, सीबीटी एग्ज़ाम होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं रिटर्न लिखने का मतलब ये नहीं समझना है कि लिखित परीक्षा होगी। यहाँ पे देख सकते हैं लिखित परीक्षा आयोजित जो है कि सीबीटी मोड में की जाएगी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में, तो ऐसा आप लोग देख सकते हैं। तो दोस्तों हम लोग अब सारा कुछ हो गया, अब हम लोग देख सकते हैं कि फॉर्म भरने का स्टार्टिंग डेट कब से है और लास्ट डेट कब तक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों फॉर्म भरने का स्टार्टिंग डेट जो है दोस्तों छब्बीस अप्रैल दस बजे से शुरू हो जाएगा, सोलह मई को शाम को पाँच बजे तक लास्ट डेट रहेगा फ्रेंड्स, और सत्रह मई तक आप लोग फीस डिपॉजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एक बार और दिखाया गया है छब्बीस अप्रैल से फॉर्म भरा जाएगा, सोलह मई को लास्ट डेट रहेगा और फीस डिपॉजिट करने की जो है लास्ट डेट जो है सत्रह मई शाम को पाँच बजे दो हज़ार तेईस तक रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को वीडियो जो है कि अच्छा लगा होगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वैकेंसी के साथ, तब तक के लिए आप लोगों को थैंक यू.